हाई फ्रेंड्स आज मैं आपके सामने एक बार फिर से हाल सीर्म एक नए वीडियो के साथ आज मैं आपके लेकर आई हूँ रॉंड चोटी आप इसे गोल चोटी भी कह सकते हो तो फ्रेंड्स गोल चोटी बनाने के लिए हमें सबसे पहले एक पॉने टेल बनाना होता है उसके बाद पॉने टेल के बालों को हमें चार सेक्षन में लेना होता है तो चार स्रिक्षन में बालों को लेने के बाद हमें इस तरह से, मैं आपको नज़िक देखवर फिर से बता दू, हमें बालों को चार स्रिक्षन में लेना होता है, एक पॉने फिर बनाने के बाद इस तरह से बालों का चार स्रिक्षन करेंगे, चार स्रिक्षन में बालों को ल से बालों को छोड़ देंगे और दूसरे साइट से बालों को इस तरह से ले लेना है और फिर इस तरह से हमें एक सिंपल चोटिन यसी बस पिनते जाना है और इस तरह से हम इस बालों को भी इस तरह से छोड़ देना है और दूसरे साइट से बालों को इस तरह से अंदर से लात को लेना है यानि कि मैं आपको समझा दो तो राइट से लेफ्ट लेना है और लेफ्ट से राइट लेना है और वो भी अंदर के साइट आप तेकर इस तरह से बालों को अंदर से लेना है तो इस तरह से बाला अंदर से आपको लेकर बता रही हूं इस तरह से अंदर से लेना है आप इसे ध्याउन से देखना और घर पे dry करना मैं आपको slowly slowly बता रही हम ताकि आपको समझ भी आ सके तो आप देखी रहो इस तरह से लेना है अंदर के सैट से बालो को लेना है ताकि ये gold shape में बनता जाए इस तरह से आप बनाते जाओगे तो इसके गोल से बनते जाएंगे तो इस तरह से पूरे बालों को बीनते जाना है अंदर के सैट से लेते जाना है और इससे बस इस तरह से बीनते जाना है तो फ्रेंट्स आप दीख रहे हो इस तरह से ये गोल चोटी बन गया है और इस तरह स बस लेफ्ट से राइट लेना है और राइट से लेफ्ट लेना है और इस तरह से गोलचोटी बनाते जाना है तो ये गोलचोटी बन गया है फ्रेंस आप इसे ध्यान से देखना और घर पे ट्राइब करना तो फ्रेंस आपको आज का हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप इसे द बताना, तो फ्रेंड्स आप देख रहो यह a peròny tail, यह चोटी बन गया है इस तरह से, अब सबसे पहले एक upony tail बनाना होता है, फिर बालों को चार्ट सेक्षनमें करकर उसे इस तरह से गोल्यटेञे में बिलते जाना होता है लेफ्ट से रैट और राइट से लेफ्ट। देखे हो इसդरह से फॉचटे की चोटी बन गई है देख रहे हो ना कितने बढ़िया से ये चोटी में ऑर इसे गोल्योट200 कहते हैं और यह बहुत ही बढ़ियां से बना है आप इसे अपने घर पर ट्राइ कर जरूर करना तो फ्रेंड्स आज के लिए धन्यवाद बाई